Welcome friends, तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ परफेक्ट dhaba style sabut masoor dal वाले तड़के की रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है और इसका स्वाद बिल्कुल दाल मखनी से कहीं ज़्यादा टेस्टी होता है। यकीन मानिए, अगर आप इस रेसिपी को मेरे बताए हुए तरीके से बनाएंगे तो परफेक्ट ढाबे वाले टेस्ट को पाएंगे। तो इसके लिए देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ पर sabut masoor dal जो कि छिलके वाली है उसे वन फोर्थ कप लिया था और चने की दाल को दो बड़े चम्मच और सारी चीज़ों को चार घंटे के लिए अच्छी तरह से सोक कर लिया था। और अब देखिए, एक प्रेशर कुकर में सारे दाल को अच्छी तरह से ऐड कर देंगे और साथ ही ऐड करेंगे वन एंड हाफ प्याज जिसे रफली चॉप कर लिया है। मीडियम साइज़ के प्याज थे, एक बड़े साइज़ का टमाटर है, हाफ टी स्पून नमक, एक टीस्पून साबुत जीरे को ऐड किया है और खड़े मसाले गोटे गरम मसाले को अच्छी तरह से क्रश कर लिया। एक तेज पत्ता ऐड किया है और एक टेबलस्पून सरसों के तेल को ऐड किया है। एक टेबलस्पून भर के लहसुन का पेस्ट है और यहाँ पर ऐड करेंगे पानी। तो फ्रेंड, पानी तकरीबन हाफ कप के जितना है या फिर इतना ही ऐड करें जितना में कि हमारी दाल सिर्फ डूब जाए, उससे ऊपर ना हो। और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से ऐड करने के बाद हम इसे कवर करके मीडियम टू लो फ्लेम पर चार विसल आने तक अच्छी तरह से पकने देंगे और प्रेशर खुद रिलीज़ होने देंगे। और देखिए, ऐसा होने के बाद हमारे दाल परफेक्टली पक चुके हैं और इनका देखिए टेक्सचर बहुत अच्छा आ चुका है। तो इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। और देखिए, मैंने चार विसल मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से लाया था, प्रेशर खुद रिलीज़ होने दिया है और देखिए कितनी अच्छी तरह से हमारी दाल गल चुकी है, प्याज भी सॉफ्ट हो चुके हैं। तो बस इतना ही करना था इनके लिए। चलिए नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। तो कढ़ाई में लेंगे हम सबसे पहले दो बड़े चम्मच सरसों का तेल और इसे अच्छी तरह से गर्म होने दें। जब अच्छी तरह गर्म हो जाए तो ऐड करेंगे हाफ टी स्पून मेथी के दाने। ये ज़रूर से ऐड करें और इन्हें अच्छी तरह लाल होने तक भून लें। अब ऐड करेंगे धनिया पत्ता के स्टेम को, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा, ढाबे वाले इसे ज़रूर से इस्तेमाल करते हैं। आधा प्याज जिसे स्लाइस किया है, स्वाद के अनुसार हरी मिर्च जिसे चॉप कर लिया और अदरक के टुकड़े, आधी टमाटर को चॉप करके और पिंच ऑफ हींग और हाफ टी स्पून हल्दी का पाउडर और एक एक टीस्पून धनिया और जीरे का पाउडर और काश्मीरी लाल मिर्च डाला है हाफ टी स्पून और हाफ टी स्पून नमक और हाफ टी स्पून चीनी ज़रूर से ऐड करें और थोड़ा पानी ऐड करके इन्हें अच्छी तरह से मिलाते हुए भुनें ताकि मसाले जले ना। इन्हें तब तक भुनना है जब तक कि ऑयल सेपरेट ना हो जाए। तो दो से तीन मिनट में ही ऑयल अच्छी तरह सेपरेट हो जाएगी फ्रेंड। तो अब यहाँ पर अपने तैयार किए हुए दाल को अच्छी तरह से ऐड कर देंगे। साथ ही प्रेशर कुकर में थोड़ा पानी मिलाकर भी ऐड कर देते हैं और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, अभी से ही हमारे दाल का कलर कितना परफेक्ट आया है और यहाँ से हमारी सारी कुकिंग प्रोसेस बिल्कुल लो फ्लेम पर होगी। फ्लेम बिल्कुल लो कर दें और इन्हें अच्छे से मिलाने के बाद यहाँ पे बहुत ज़रूरी चीज़ ऐड करेंगे जो कि है एक कप गर्म पानी। आप गर्म पानी का ही इस्तेमाल करें और एक टीस्पून भर के कसूरी मेथी और अच्छे से थोड़ी अच्छी क्वांटिटी में धनिया के पत्ते फ्रेश और सारी चीज़ों को मिला लेते हैं एक बार। फ्लेम हमारा बिल्कुल लो रहेगा और इन्हें अच्छे से मिलाने के बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ऐड करेंगे जो कि है मिक्स मसाला एक टीस्पून भर के। मिक्स मसाला नहीं है तो तड़का मसाला ऐड करें फ्रेंड या फिर किचन किंग मसाला, जिससे आपको परफेक्ट ढाबे वाले फ्लेवर या अरोमा मिलेंगे। और सारी चीज़ों को मिला लेने के बाद इसे कवर करके 10 से 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसी तरह पकने देंगे। तो देखिए फ्रेंड, एक बार बीच में खोलकर चलाया था और देखिए बहुत ही अच्छी खुशबुएँ आ रही हैं, आप यकीन मानिए। और देखिए लुक और कलर कितना अच्छा आया है। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे और इन्हें अच्छे से मिलाने के बाद अब फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं क्योंकि ये बिल्कुल तैयार है। और देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है। तो ये बिल्कुल रेडी है। अब इसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट तड़का तैयार करते हैं। तो लेते हैं एक तड़का पैन और इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच घी। ज़रूर से ऐड करें। और जब घी पिघल जाए तो इसमें ऐड कर देंगे थोड़े से प्याज के लच्छे, हरी मिर्च स्लाइस की हुई और अदरक के टुकड़े, यानी कि अदरक के लच्छे। और इन्हें ऐड करने के बाद इन्हें अच्छी तरह से प्याज को लाल करते हुए भुनना है। जब प्याज लाल हो जाए अच्छी तरह से, देखिए कुछ इस तरह से, तो अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे फ्रेश धनिए को और उससे भी मिला लेंगे और बिल्कुल तैयार है हमारा तड़का। आप देखिए कितना अच्छा लुक आया है और इस गर्मा गर्म तड़के को अपने दाल में डाल देंगे और देखिए इसे अच्छे से मिला लेते हैं। और देखिए इसका लुक अभी से कितना अच्छा शाइनी शाइनी और बहुत ही टेस्टी और टेम्पटिंग लग रहा है। तो सारे तड़के को ऐड करने के बाद, फटाफट मिलाने के बाद इसे कवर करके स्टैंडिंग टाइम पर पाँच मिनट के लिए ज़रूर छोड़ें, जिससे कि सारा फ्लेवर अच्छी तरह से मिल जाए। और देखिए हमारे तड़के का लुक, गर्मा गर्म तड़का कितना परफेक्ट आया है लुक, टेक्सचर, कलर सब कुछ ढाबे वाला आया है। और बनाना बहुत ही सिंपल था, घर पे अवेलेबल सारी चीज़ों से बनाया है हमने और टेस्ट यकीन मानिए ढाबे से भी कहीं ज़्यादा अच्छा होगा और बनाना बहुत ही आसान था। तो वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।